हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब के चैनल में और गाईज अगर आपके पास Redmi Note 10 है या तो फिर 10 Pro है और अगर आप उसमें अपने फोन में फोन के स्टेटस बार पे यहाँ पे नेटवर्क इंडिकेटर को आन करना चाहते हैं यानि कि आप जब भी अपने फोन में डेटा यूज करेंगे तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि आपके फोन में कितना डेटा खतम हो रहा है कितना स्पीड में चल रहा है आपका फोन का डेटा तो इसको आपको setting करने के लिए सबसे पहले आपको अपने phone में setting को open करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है कुछ इस तरीके से दिखाई देता है तो यहाँ पे आपको notification and control center पे click करना है और यहाँ पे आने के बाद आपको उपर के ओर slide करनी है और यहाँ पे आपको सबसे नीचे में status bar का option आता है तो यहाँ पे आपको click करना है यहाँ पे click करने के बाद guys यहाँ पे आपको second number पे so connection speed का option आता है तो यहाँ पे आपको click करके इसको जो है अपने phone में enable कर देना है और अगर आप इसको इस तरीके से disable करेंगे तो यहाँ पर आपके फोन में जो network speed है वो यहाँ पर so नहीं करेगा और अगर आप इसको enable करते हैं तो यहाँ पर आपके फोन में network speed यहाँ पर so करने लगता है तो इसी तरीके से आप जो इस सेटिंग को अपने फोन में कर सकते हैं तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए गाइस और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए तो चलिए गाइस मिलते हैं नेस्ट वीडियो में